मौसम में बदलाव होते ही सेहत के साथ हमारी स्किन और बालों पर भी असर पड़ता है। जिस तरह सेहत का ख्याल रखने की ज़रूरत होती है, उसी तरह बालों की भी केयर करनी चाहिए, नहीं तो बालों में डैंड्रफ की समस्याएं हो सकती है। असल में डैंड्रफ होने से स्कैल्प में खुजली और जलन जैसी दिक्कतें हो सकती है। बालों को रूखेपन से बचाने के लिए आप नारियल तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। नारियल तेल और नींबू का इस्तेमाल कर आप बालों के डैंड्रफ को दूर कर सकते हैं। नारियल का तेल बालों की जड़ों को मॉइस्चराइज करता है। आपको बता दें कि नारियल तेल में कैल्शियम, मैग्नीशियम, एंटीबैक्टीरियल, एंटीइंफ्लेमेटरी, विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं। वहीं नींबू में पोटैशियम, विटामिन सी, ए, जिंक, एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुण भरपूर होता है। चलिए जानते हैं नारियल तेल में नींबू डालकर लगाने से बालों को क्या-क्या फायदे मिलते हैं उसके बारे में। पहला है डैंड्रफ से छुटकारा। बालों के डैंड्रफ को दूर करने के लिए आप नारियल तेल में नींबू के रस को मिलाकर लगा सकते हैं। इसमें पाए जाने वाले एंटी इन्फ्लामेटरी गुण डैंड्रफ को दूर करने और स्कैल्प की खुजली से छुटकारा दिलाने में मदद करता है। दूसरा है बालों को मजबूत बनाता है। नारियल तेल में मैग्नीशियम और जिंक जैसे गुण पाए जाते हैं जो बालों की जड़ों को मजबूत बनाने में मदद कर सकते हैं। नारियल तेल और नींबू के रस को बालों में लगाने से बाल मजबूत बन सकते हैं। तीसरा है दो मुँहे बाल खत्म करता है। अगर आप भी दो मुँहा बाल से परेशान हैं तो आप नारियल तेल और नींबू के रस को साथ में मिलाकर लगा सकते हैं। नारियल तेल में पाए जाने वाले गुण बालों को अंदर से मॉइस्चराइज कर सकते हैं। चौथा है स्कैल्प की सफाई करता है। बालों में डैंड्रफ होने से सिर में खुजली और जलन की समस्याएं रहती है। ये गंदगी के जमा होने से होती है। नारियल तेल और नींबू में पाए जाने वाले गुण स्कैल्प की सफाई करने में मदद कर सकते हैं। पांचवा है बालों को शाइनी बनाता है। बालों को चमकदार बनाने के लिए आप नारियल तेल और नींबू के रस को मिलाकर लगा सकते हैं। इसमें पाए जाने वाले तत्व बालों को मजबूत चमकदार बनाने में काफ़ी मदद कर सकते हैं।